Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे geography Honours का बुक geomorphology एंड geomorphology का topic constitution of the earth's interior का पार्ट नंबर फर्स्ट। ओके, ये दो पार्ट में हमारा ये जो चैप्टर है पूरा का पूरा वो कंप्लीट हो जाएगा, सो डोंट वरी। एंड उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा जहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। ओके, परचेज करने की जरूरत नहीं है, वो आपको फ्री में मिल जाएगा। ओके, तो बस एक काम कर देना, पैसे तो देने नहीं है आपको, परचेज करने का तो कोई लिंक है नहीं, तो आप उसकी जगह पे शेयर कर देना ताकि ये बहुत सारे बच्चों तक वीडियो पहुंच सके। ठीक है, तो अभी देखो जिनको भी geomorphology पढ़ना है, geography Honours वालों को, इनफैक्ट सबको पढ़ना है। ओके, बहुत ही मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी को पढ़ना ही ना हो, कहीं ना कहीं ये geomorphology पढ़ना जरूर है geography Honours वालों को। तो अगर आपको ये पढ़ना है तो सिलेबस में कहीं ना कहीं ये आपको टॉपिक भी देखने को मिलेगा, और ये टॉपिक, ये चैप्टर जब दिखेगा तो ये सब टॉपिक्स भी उसमें ज़रूर होंगे, और ये सब टॉपिक्स होंगे तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। ओके, तो ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है ना, ये पहले भी कंप्लीट हो चुका है। ये एक बहुत ही बड़ी बात है कि ये चैप्टर हमारा कंप्लीट है पहले से, एंड इसके हैंड रिटन notes भी इंस्टाग्राम पे अवेलेबल हैं। तो आपको अगर ज़्यादा जल्दी होगी पढ़ने की, किसके एग्जाम्स होंगे या फिर मतलब इसको कंप्लीट करना होगा, तो आप जा करके वहाँ से कंप्लीट कर सकते हो प्लेलिस्ट से। जो ओल्ड प्लेलिस्ट है geomorphology वाली, वहाँ पे भी अच्छे से एक्सप्लेनेशन करी है मैंने, और बस इतना है कि वो हैंड रिटन है और यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा, बस यही दो डिफरेंस है। ओके, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है, लगभग सारी चीज़ें सेम है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, क्या हमें पढ़ना है। सबसे पहले तो देखो ये है artificial sources, constitution of the earth's interior. किसको किसको समझ में आया और किसको किसको नहीं आया भाई, देखो बहुत सारे ऐसे होंगे जिनको समझ में नहीं आया होगा। तो जो constitution of earth's interior है, इसका मतलब है पूरे जो अर्थ का जो आंतरिक भाग है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसका, उसकी जो संरचना है वो किस तरह से करी गई है। ओके, तो इसमें हम काफी सारी चीजें देखेंगे, जिसमें कि हम वेव्स के बारे में देखेंगे, जो हमारे पी वेव्स, एस वेव्स होते हैं। ठीक है, उसके अलावा हम देखेंगे कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो बहुत सारे स्कॉलर्स के थ्रू क्या कहना है, कौन सा जो पार्ट है वो लिक्विड स्टेट में है, कौन सा पार्ट सॉलिड स्टेट में है। ओके, तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं। Although the study of the internal structure of Earth is subject matter of geology. अब भैया ये सब्जेक्ट मैटर किसका है? जियोलॉजी का है। ज्योग्राफी से इसका उतना ज्यादा कोई रिश्ता है नहीं, और हम ठहरे ज्योग्राफी के students. But since the form of the upper surface of the earth has close relation with its internal structure, its study is also necessary in geography. लेकिन क्योंकि जो ये अपर सरफेस ऑफ अर्थ है ना, उसका बहुत ही ज्यादा क्लोज रिलेशन है किसके साथ, इंटरनल स्ट्रक्चर के साथ, ठीक है। अब ऐसा है कि हमारी ये अर्थ है तो अर्थ है तो अब अंदर की जो संरचनाएँ हैं उसके साथ ऊपर का कनेक्शन तो है ना। अब ये ऊपर वाला है, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है, तो एक दूसरे से सारे जो लेयर्स हैं वो जुड़े हुए हैं। अब इन्हीं के जुड़े होने की वजह से हमारे लिए एकदम जरूरी होता है, नेसेसरी होता है इसे जियोग्राफी में स्टडी करना, समझ गए, वरना ये हमारा सब्जेक्ट मैटर है ही नहीं। More definite proofs of the facts related to internal structure of earth are not available. बहुत सारे हमारे पास प्रूफ्स नहीं है, ओके, डेफिनेट प्रूफ्स बहुत सारे हमारे पास अवेलेबल नहीं है, बहुत ही कम है इंटीरियर ऑफ द अर्थ को लेकर के, ठीक है। मतलब ऐसा है ना कि बहुत सारे स्कॉलर्स आ गए, अब बहुत सारे स्कॉलर्स आ करके क्या करें, इनका कुछ और है कहा, कहा जाना, इनका कुछ और है, ये कुछ और कह रहे हैं, मतलब सब में ऐसे ही मतभेद चल रहा है, ओके। तो कुछ इस तरह का है, क्योंकि अब डायरेक्टली तो कोई जा करके देख नहीं सकता ना कि इंटीरियर ऑफ अर्थ में क्या कहा, मतलब क्या चीजें चल रही हैं, तो वो अपने अपने कुछ चीजें लाएँगे और जिसके बेसिस पे बताएँगे कि हाँ, कोई कहेगा कि हाँ ये लिक्विड है, कोई कहेगा कि ये लिक्विड है, कोई कहेगा कि ये लिक्विड है, ठीक है, इस तरह से चीजें चलेंगी। Today, whatever information is available to us about Earth, it has been obtained from many direct or indirect sources. देखो, जितने भी आज तक हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो हमारे पास या तो डायरेक्ट सोर्सेज से आई हैं या फिर इनडायरेक्ट सोर्सेज से, okay. We can divide them into three parts. तो ये जो हमारे सोर्सेज हैं जिनसे हमें पता चल रहा है अर्थ के इंटीरियर के बारे में, उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है आर्टिफिशियल सोर्सेज, दूसरा है evidences from the theories related to the origin of earth and तीसरा है natural sources, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सोर्सेज में हमें क्या पढ़ना है, density, pressure एंड temperature के बारे में, ठीक है। ये किस तरह से बताती है हमारे अर्थ के इंटीरियर के बारे में, या फिर किस तरह से जो हमारे स्कॉलर्स थे उन्होंने इस बेसिस पे बताने की कोशिश की है कि क्या है हमारे इंटीरियर ऑफ अर्थ में। Evidences from the theories related to the origin of earth, जितने भी स्कॉलर्स ने जो थ्योरीज दी है उसके बेसिस पे, ठीक है, यहाँ पे बताया जाएगा। एंड then natural sources, जो हमारे, अ, नेचुरली जो अकर होते हैं चीजें, जैसे कि वोल्केनिक करप्शन हो गया, अ, अर्थक्वेक हो गया, तो इन सब की वजह से भी हमें अर्थ के इंटीरियर के बारे में कहीं ना कहीं पता चलता है। तो चलिए बारी बारी से इसे हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे आर्टिफिशियल सोर्सेज के बारे में, जिसमें कि हमने ऊपर ही देख लिया कि density था, तो density क्या है एग्जैक्टली, ओके, घनत्व किस तरह से बताएगा कि इंटीरियर ऑफ इंटरनल जो स्ट्रक्चर है अर्थ का वो किस तरह का है। Regarding the internal structure of the earth, a lot of information is available from the distribution pattern of density of the earth, ठीक है।
बहुत सारे हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, बहुत सारे क्या है हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। देखो density से रिलेटेड ना, density से जो चीज़ें हमें पता चली है, जैसे कि हमारे जो हमारा जो अर्थ है उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है कि हमें पता चलेगा जो ऊपर वाला लेयर है उसका density कुछ और है, उसके नीचे density कुछ और है, उसके नीचे density कुछ और है। तो इस बेसिस पे हमारे पास क्या है, बहुत सारे इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। It is commonly believed that the outer part of the earth is composed of sedimentary rocks, the thickness of which ranges between 0.8 kilometer to 1.6 kilometer. ठीक है, अभी यहाँ पे बताया जा रहा है कि मतलब ये बिलीव किया जा रहा है कि जो ऊपर का जो सरफेस है, जो आउटर सरफेस है अर्थ का, वो किस चीज से बना हुआ है, सेडिमेंट्री रॉक से बना हुआ है, जिसकी मोटाई कितनी है, थिकनेस कितना है, 0.8 kilometre to 1.6 kilometre. On the basis of Newton's theory of gravity, the density of entire earth body was estimated to be 5.5. ठीक है, अब न्यूटन्स थ्योरी ऑफ ग्रेविटी के अकॉर्डिंग जो density ऑफ इंटायर अर्थ मानी गई है वो कितनी है, वो कितनी एस्टिमेट करी गई है, 5.5। The density of the core of earth has been estimated to be more than 11. Okay, अब density of core of earth कितनी निकाली गई है, कितनी एस्टिमेट करी गई है, more than 11. Thus, the earth is made up of many layers and the inner layers are made up of heavy materials. ठीक है, अब किसी भी बेसिस पे अगर चीजें निकाली जा रही है, लाइक density पता किया जा रहा है, ठीक है, तो अब density अगर नीचे जाते जाते चेंज हो रही है, अलग अलग है, ठीक है, तो हमें पता चल रहा है ना कि क्या है, अर्थ के अंदर क्या है, अलग अलग लेयर्स हैं जिनकी वजह से जो density है वो कम ज्यादा हो रही है। ओके, अब हम आगे बढ़ेंगे। अब हमारे पास है pressure. Initially, it was believed that due to the increase in weight and pressure of rocks, the core of the earth has the maximum density. But now it has been proved by the latest studies that due to pressure, the density of rocks increases only up to a limit, not after that. Okay? अभी यहाँ पे देखो इनिशियली क्या बिलीव किया जा रहा है कि due to increase in weight, weight increase होने की वजह से, pressure ऑफ रॉक्स इंक्रीज होने की वजह से जो कोर है अर्थ का उसके पास मैक्सिमम density है। किसकी वजह से? pressure और वेट की वजह से, ठीक है। लेकिन अभी क्या प्रूव किया गया है लेटेस्ट स्टडीज में that due to pressure the density of rock increases only up to a limit, not after that. अभी जो स्टडीज हुई है लेटेस्ट, पहले तो मान लिया गया कि वेट और pressure के थ्रू जो है क्या हो रहा है, जो density है वो बढ़ रही है, ठीक है, अर्थ के कोर में। लेकिन अभी जो फिलहाल स्टडी की गई उसके थ्रू पता चला कि pressure के थ्रू density बढ़ रही है, ये बात चलो सही है, ठीक है, लेकिन वो सिर्फ एक लिमिट तक बढ़ सकती है, उस लिमिट के आगे नहीं बढ़ सकती। ओके, That is the high density of the core is not due to high pressure but due to heavy metallic substances. तो यहाँ पे क्या चीज सामने आती है कि इसका मतलब तो ये हुआ कि जो अब एक लिमिट तक बढ़ रही है तो वो लिमिट कहीं मेंटल तो नहीं है, ऐसा तो हो सकता है ना कि वो कोर तक हो ही ना, और कोर की हमारी density ज्यादा है तो वो क्यों है। अब यहाँ पे तो pressure की बात भाई निकल गई, pressure तो यहाँ पे शामिल हुआ नहीं। तो यहाँ पे देखो बताया जा रहा है कि density of core high pressure की वजह से नहीं बल्कि हैवी मेटेलिक सबस्टांसेस की वजह से है, ठीक है। Thus development of the magnetism of the earth was also due to this reason, और इसी रीजन की वजह से क्या है, यही मेटालिक सबस्टांसेस की वजह से जो मैग्नेटिज्म ऑफ अर्थ है उसका डेवलपमेंट हुआ है। It is clear from both the means of density and pressure that the interior of earth is solid and many times heavier than the material of the earth surface. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या साबित हो रहा है कि जो density ऑफ pressure है उसके बेसिस पे यहाँ पे चीजें क्लियर हो रही है कि जो interior of अर्थ है वो क्या है, वो सॉलिड है, ओके, और कई गुना ज्यादा क्या है अर्थ के सरफेस से भारी है, ठीक है, हेवियर है। अब यहाँ पे कोई मान के मत बैठ जाना कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो सॉलिड है। अभी भैया सिर्फ किसके बेसिस पे बताया जा रहा है, pressure और density को पढ़ने के बाद ये चीज क्लियर आ रही है, ओके, कि डेंस जो अर्थ है इंटीरियर है अर्थ का वो क्या है, वो सॉलिड है। आगे देखो अभी आगे आगे क्या होता है, ओके, यहाँ तक कोई नहीं वो करेगा। temperature में देखो, temperature के बेसिस पे क्या पता चलता है हमें, the temperature increases with the depth in the earth, okay, जैसे जैसे आप अर्थ के इंटीरियर में जाओगे वैसे वैसे जो temperature है वो इंक्रीज करेगा। It increases at the rate of 1 degree per 32 metres at the deep, at the depth, okay. क्या होता है, हर 32 मीटर पर 1 डिग्री सेल्सियस temperature बढ़ जाता है। जैसे जैसे नीचे आप जाओगे, डेप्थ में जाओगे, 32 मीटर गए तो 1 डिग्री सेल्सियस ये बढ़ जाएगा। On this basis, the temperature of Earth will increase so much that no mineral and rock can remain in solid, solid state there. Okay? अब भैया मैंने जैसा बताया वही हो रहा है। ऊपर तो हमने pressure और density के बेसिस पे यहाँ पे एस्टिमेट कर लिया गया, मान लिया गया कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो क्या है, वो सॉलिड है। ओके, चलो मान लिया सॉलिड है, लेकिन अब यहाँ पे बताया जा रहा है क्योंकि नीचे जाते जाते temperature और ज्यादा बढ़ता है तो temperature कोर तक पहुँचते पहुँचते तो भैया बहुत बढ़ जाएगा, और उतना बढ़ने के बाद ये पॉसिबल ही नहीं है कि कोई भी मिनरल और रॉक सॉलिड स्टेट में रह पाए, ठीक है, सॉलिड स्टेट में वो बच ही नहीं पाएगा, वो क्या हो जाएगा, वो लिक्विड हो जाएगा। Its proof was considered to be the hot lava coming out at the time of volcanic eruption, और इसका प्रूफ भी है हमारे सामने। अब हम तो अंदर जाके देख नहीं सकते हैं अर्थ के इंटीरियर में, ठीक है, अर्थ के अंदर तो हम जा नहीं सकते, लेकिन हमारे पास प्रूफ क्या है, लावा। जब वोल्केनिक इरप्शन होता है तो लावा निकलता है, एंड लावा जब निकलता है तो वो क्या होता है, वो लिक्विड स्टेट में निकलता है एंड then आकर के जस्ट सॉलिड में कन्वर्ट होता है। तो लिक्विड स्टेट में निकल रहा है, इसका क्या मतलब है कि अर्थ में लिक्विड स्टेट में चीजें प्रेजेंट हैं, ठीक है।
अभी बात अभी और आगे चलेगी। ऐसा अब ये मत मान लेना कि अर्थ के अंदर अब लिक्विड स्टेट आ गया, अब लिक्विड में होगी, ये तो प्रूफ हो गया, हमने देख भी लिया कि लावा निकलता है, तो इसका मतलब तो अर्थ का इंटीरियर लिक्विड होना चाहिए। मत मानना, अभी आगे बढ़ो उसके बाद मानोगे कि क्या है। On this basis the interior of the earth is liquid, ठीक है, इस बेसिस पे तो अर्थ का इंटीरियर क्या होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए। But in opposition to this scientist say that pressure also increases at depth. अब साइंटिस्ट का क्या कहना है कि भैया temperature इंक्रीज हुआ सही है, ठीक है, अर्थ का लिक्विड में होना भी सही है, मतलब इंटीरियर ऑफ अर्थ का लिक्विड में होना भी सही है, हमारे पास तो प्रूफ भी है, लेकिन जैसे जैसे आप अंदर जाओगे, अर्थ में जाओगे, वैसे वैसे temperature के साथ साथ pressure भी बढ़ता है, due to which the melting point of rock increase, जिसकी वजह से जो मेल्टिंग पॉइंट है रॉक का वो क्या होगा, वो इंक्रीज करेगा, और द रॉक रिमेन्स सॉलिड, और रॉक क्या होगा, सॉलिड रहना चाहिए, ठीक है, वो तो सॉलिड को सॉलिड रहना चाहिए। Calculating the rate of increase of temperature in continental crust, scientists found that the temperature at the depth of 40 kilometer from the surface is tectonically active region. In tectonically active regions is about 1000 degree Celsius, stable and calm region. The temperature at the same depth is 500 degree Celsius. Thus, on the basis of temperature, no definite conclusion can be reached. ठीक है, तो अभी यहाँ तक तो बातें चल रही थी, ओके। अब हम इसको यहाँ से समझेंगे, जितना भी मैंने अंडरलाइन किया है यहाँ पे, जो लोग भी ये वाला लाइन देखो, इसको मैं अलग कलर से कर रही हूँ, ये लाइन हम फिर से एक बार पढ़ते हैं, ठीक है। But in opposition to this scientist say that pressure also increases at depth. ये तो सबका क्लियर हो गया कि डेप्थ के साथ साथ सिर्फ temperature ही नहीं बल्कि pressure भी इंक्रीज कर रहा है, due to which the melting point of rock increases. ठीक है, ये लाइन में मुझे लग रहा है ऐसा कि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो जाएगी, इसलिए मैं इसको क्लियर करना चाहती हूँ कि जो मेल्टिंग पॉइंट है रॉक का वो इंक्रीज करेगा and the rock remains solid. मतलब जब मेल्टिंग पॉइंट किसी भी रॉक का इंक्रीज करेगा तो रॉक किसमें चेंज रहेगा, सॉलिड में। तो ये आपको याद रखना है कि जब मेल्टिंग पॉइंट क्या है, मेल्टिंग पॉइंट रॉक का अगर इंक्रीज करता है तो वो सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होगा, एंड जब मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज होता है तो वो लिक्विड स्टेट में चेंज होगा। ठीक है, किसी भी मिनरल का, रॉक का ये बताया जा रहा है, जब मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, डिक्रीज करता है, तो वो लिक्विड स्टेट में मैग्मा में चेंज होता है। समझ में ये चीज आ गया सबको, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो अब बहुत सारे आ, क्या कहना है साइंटिस्ट का कि temperature के साथ pressure भी बढ़ बढ़ रहा है डेप्थ में, और डेप्थ में pressure बढ़ने के साथ साथ क्या हो रहा है, मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज हो रहा है रॉक का, जिसकी वजह से रॉक को सॉलिड में होना चाहिए। अब कैलकुलेशन जब होता है, ओके, जब कैलकुलेशन होता है दो जगह होगा, एक तो हो गया हमारा नॉर्मल स्टेबल काम जगह, ठीक है। अब यहाँ पे जब इंटीरियर ऑफ अर्थ में temperature मापा गया तो कितना है, देखो 500 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। डेप्थ कितना है, 40 किलोमीटर, 40 किलोमीटर। दो जगह है, एक है वोल्केनिक इरप्शन वाला मान लो, या फिर जहाँ पे टेक्टोनिक इवेंट्स हुए हैं वो वाला, ओके। जब यहाँ पे temperature मापा गया तो कितना है टेक्टोनिक सरफेस वाला, जब नीचे यहाँ पे मापा गया तो पता चला कि 1000 डिग्री सेल्सियस है यहाँ का, और सेम, सेम डेप्थ पे जब नॉर्मल जगह पे मापा गया तो पता चला कि यहाँ का temperature क्या है, 500 डिग्री सेल्सियस। तो भैया जब दो जगहों के बीच में इतना ज़्यादा डिफरेंस आ जा रहा है temperature में, तो आप नहीं कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, नहीं बता सकते हो कि अर्थ का जो इंटीरियर है वो सॉलिड में है, लिक्विड में है, क्या में है, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए लिखा गया है thus on the basis of temperature no definite conclusion can be reached. आपके, अ, जो क्वेश्चंस हैं उनमें आते हैं, देखो क्वेश्चंस हमारे जब आए थे तो उनमें पूछा गया था कि जो सोर्सेज हैं उनमें बताइए, मतलब कौन-कौन से सोर्सेज हैं जिनकी वजह से, जिनकी हेल्प से आप पता लगा सकते हो कि इंटीरियर ऑफ मतलब इंटीरियर ऑफ अर्थ का स्ट्रक्चर किस तरह का है। तो आप ये सारा जो है सबका लिख सकते हो। एंड जब लास्ट में आप कंक्लूजन लिखोगे ये चीज़ कि कौन सी चीज़ से क्लियर हो रही है, कौन सी चीज़ से नहीं हो रही है, देन ये और भी अच्छी चीज़ होगी, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है evidences from the theories of the origin of earth, ठीक है। ये एविडेंसेस हमें कहाँ से मिल रही है, जो थ्योरीज मिली हैं हमें, जो थ्योरीज निकाली गई हैं, ठीक है, ओरिजिन ऑफ अर्थ को लेकर के, वहाँ से। According to planetesimal hypothesis, tidal hypothesis and nebular hypothesis. अब ये क्या है वो मैं अलग वीडियो में बताऊँगी, ठीक है। ये क्या है, ये थ्योरीज है, इतना सबको पता है, ओके। इन तीनों को मैं अलग वीडियो में इसलिए करने की बात कर रही हूँ कि यहाँ पे हमें इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है, ठीक है, इन तीनों की। बस ये जान लो कि इस थ्योरी के अकॉर्डिंग, जो फर्स्ट वाली थ्योरी है प्लैनेटेसिमल, सॉरी प्लैनेटेसिमल, ओके, ये जो थ्योरी है, ये हाइपोथेसिस, इसके अकॉर्डिंग ये माना गया है कि जो अर्थ है उसका ओरिजिन कैसे हुआ है, वो कैसे ओरिजिनेट हुआ है, सॉलिड स्टेट में, ठीक है। मतलब जो चीजें मिलकर के जिन चीजों से वो बना है वो क्या है, सॉलिड वाली है, ठीक है। टाइडल हाइपोथेसिस में क्या है, लिक्विड स्टेट, मतलब लिक्विड मटेरियल से मिल, मिल करके बनी है, लिक्विड मटेरियल से उसका ओरिजिनेट हुआ है, वो ओरिजिन है उसका। एंड नेबुलर हाइपोथेसिस में गैसियस स्टेट, इट मीन्स कि वो गैस से मिलकर के बनी हुई है। ये तीनों चीजें क्या करती हैं, वो ओरिजिन ऑफ अर्थ को बताती हैं, ठीक है, कि किस तरह से अर्थ हमारी ओरिजिनेट हुई है, ओके। तो मैं कोशिश करूँगी इन तीनों को थोड़ा डिटेल में बताऊँ, लेकिन यहाँ आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिलेबस में हमारे नहीं है कि हम डिटेल एक्सप्लेनेशन करें इन सब का, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं हम। ये तो हमने समझ लिया कि ये ओरिजिन ऑफ अर्थ के बेसिस पे, इसके एविडेंसेस पे हमारे अर्थ को कैसा मान लिया गया, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग मान लिया गया कि हमारे अर्थ के इंटीरियर को सॉलिड स्टेट में होना चाहिए। टाइडल हाइपोथेसिस का मान लिया गया कि लिक्विड स्टेट में होना चाहिए, नेबुलर हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग माना गया कि गैसियस स्टेट में होना चाहिए। क्लियर हो गया इतना सबका। अब हम आगे बढ़ेंगे नेचुरल नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है भैया, मैं रिसोर्सेज पढ़ाते पढ़ाते ना रिसोर्सेज में पहुँच गई है, यहाँ पे natural sources है हमारे। ओके, नेचुरली अकर्ड होने वाला है ये हमारा vulcanicity. वोल्केनोज नेचुरली अकर्ड होते हैं, कोई जा करके यहाँ पे खोद के तो नहीं ना निकाल रहा है लावाज को बाहर। Okay, some scientist believe on the basis of upwelling and spread of hot and liquid lava on the earth surface during volcanic eruption that there is at least such a layer below the earth's surface which is in liquid state. अब हमारे जो साइंटिस्ट हैं उनका ये मानना है, ठीक है, जो कुछ साइंटिस्ट हैं हमारे, कि जो लावाज हमारे निकल रही हैं अर्थ से बाहर, अब ये इसी कलर का रहेगा तो पता नहीं कैसे दिखेगा, ये जो लावाज निकल रही हैं उससे कम से कम हमें इस बात पे तो यकीन हुआ, इस बात पे तो बिलीव हो रहा है अब कि अर्थ का इंटीरियर का कुछ पार्ट तो ऐसा है जहाँ पे लिक्विड है। अब ये पूरा का पूरा है, मतलब मैग्मा वाला पार्ट है कि कोर वाला पार्ट है, कौन सा पार्ट है ये नहीं पता हमें, लेकिन अर्थ में कोई एक ऐसा पार्ट जरूर है जहाँ पे लिक्विड मटेरियल अवेलेबल है। ओके, ये हमें इरप्शन से पता चल रहा है, वोल्केनिक इरप्शन से। आगे देखो हमारे पास क्या है, such molten layer has been termed as magma chamber. इसी जो मोल्टेन हमारा लेयर है उसको मैग्मा चैम्बर बोला गया, जो क्या करता है, वोल्केनिक इरप्शन के टाइम में मैग्माज, लावाज को बाहर निकालता है। Since the extraction of lava and other substances is believed to be only 50 kilometers below the earth's surface, it's not possible to explain internal, external, sorry, internal structure of Earth. Okay? अब यहाँ पे देखो बताया जा रहा है कि क्योंकि जो ये lavas and other substances, other minerals जो बाहर निकल रहे हैं ना हमारे वोल्केनिक इरप्शन के टाइम में, वो 50 किलोमीटर तक ही है, जो डेप्थ में ओनली 50 किलोमीटर ही है बिलो द अर्थ सरफेस। ठीक है, अर्थ सरफेस से कितना, 50 किलोमीटर नीचे। तो यहाँ पे अब ये पॉसिबल नहीं है कि हम पूरे के पूरे एकदम interior of अर्थ को एक्सप्लेन कर दे सिर्फ इसी बेसिस पे। ओके, अब देखो वोल्केनिसिटी तो हमारे यहाँ पे शामिल हो गया, मतलब समझ में आ गया कि vulcanicity से भी हम निकाल नहीं पा रहे हैं, मतलब किसी भी मुद्दे पे नहीं पहुँच पा रहे हैं कि अर्थ के इंटीरियर को पूरा का पूरा मतलब किस तरह का होना चाहिए, ये किसी एक लेयर को एक्सप्लेन कर रहा है। ठीक है, अब है एविडेंसेस ऑफ सिस्मोलॉजी।
मोटा मोटी बात मैं बता दूं तो जो सेस्मोलॉजी है ना वो बड़े अच्छे तरीके से बताएगा हमें कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो किस तरह का है, ठीक है। यही एक ऐसा है जो अच्छे से बताएगा। लेकिन इधर भी देखो बहुत सारे हमारे साइंटिस्ट प्रकट होंगे जो अपने अपनी अपनी विचारधाराएं प्रस्तुत करेंगे, ठीक है। Seismology is the study of earthquakes and various aspects of seismic waves generated during earthquake. Seismic seismic waves के बारे में तो हम पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले सेस्मोलॉजी क्या है वो देखो। यहाँ पे हाईलाइट नहीं किया है, उसके लिए मैं बहुत बहुत ज़्यादा क्षमा प्रार्थी हूँ आपसे। आप यहाँ पे देख सकते हो ये है हमारा सेस्मोलॉजी। ये एक्चुअली एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड है जिससे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं बता रही हूँ। सेस्मोलॉजी क्या है? अर्थक्वेक और जो हमारे अर्थ के सिस्मिक वेव्स हैं, जो वोल्केन वोल्केनिक इरप्शन के टाइम नहीं, अर्थक्वेक के टाइम आते हैं जो वेव्स, उनकी अच्छी खासी स्टडी जिसमें हम करते हैं उसको हम कहते हैं seismology. Okay, seismic waves are recorded with the help of an instrument known as seismograph. ये भी इंपॉर्टेंट है भैया, जो हमारा वोल्केनिक सॉरी वोल्केनिक इरप्शन पढ़ाया मैंने, वोल्केनिक इरप्शन दिमाग में घूम रहा है। अर्थक्वेक के टाइम में जो हमारे सी वेव्स आते हैं, सेस्मिक वेव्स यार, सेस्मिक वेव्स जो होते हैं हमारे, उनको हम रिकॉर्ड किससे करते हैं? सिस्मोग्राफ नामक एक यंत्र से, ठीक है। अभी जो गलतियां हो रही है ना उसको आप लोग निगलेक्ट कर देना थोड़ा। आगे है हमारे पास the place of occurrence of an earthquake is called focus. जहां पे अर्थक्वेक अकर करता है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं focus. And the place which experiences the seismic event first is called epicentre. और जिस प्लेस पे सबसे पहले एक्सपीरियंस होगा अर्थ की अर्थक्वेक मतलब आने वाली है, ठीक है, वो उसको हम क्या कहते हैं? Epicentre. Okay, seismic waves are generally divided in three broad categories. अब जो हमारे सिस्मिक वेव्स हैं, ठीक है, उनको हम थ्री ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे और पढ़ेंगे। ओके, प्राइमरी वेव सबसे पहले है हमारा, जिसको हम पी वेव्स भी कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स भी कहते हैं। ये दोनों याद रखना है आपको। प्राइमरी वेव्स की जगह लॉन्गिट्यूडनल या फिर उसके जगह पी वेव्स भी लिखा हुआ हो सकता है, तो घबराने की बात नहीं है। इनको हम, एक और नाम था भैया कॉम्प्रेशनल वेव्स, ये भी याद कर लेना, ठीक है। ये तीन नाम है इसके। ये बिल्कुल किसके तरह होते हैं? साउंड वेव्स के तरह होते हैं, wherein particles move both to and fro from the line of propagation of the ray, ठीक है। आगे भी बढ़ते हैं, इसके जो वेव्स होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, वो आगे भी बढ़ते हैं और पीछे भी बढ़ते हैं। ये साउंड वेव्स की तरह होते हैं, ठीक है। और साउंड वेव्स की तरह होने की वजह से क्या होता है, P waves travel with fastest speed through solid materials. Solid materials को आपने देखा, जो भी हमारे पास सॉलिड चीजें होती हैं उनको आप बजा करके देखो साउंड कितना तेजी से एकदम पास होता है। तो वैसे जो पी वेव्स है हमारे ना, वो जो सॉलिड मटेरियल्स होते हैं उनमें बहुत ही तेजी से पास करते हैं, बहुत तेजी से, ठीक है, एकदम फास्टेस्ट स्पीड होती है इनकी। Also pass through liquid materials but their speed is slow down.
लिक्विड मटेरियल से भी पास करते हैं, लेकिन उनकी स्पीड क्या होती है, स्लो हो जाती है। सेकेंडरी वेव्स क्या है, are also known as transverse और डिसॉर्सल और सिंपली एस वेव्स, ठीक है। सेकेंडरी वेव्स को हम ट्रांसवर्स वेव्स के नाम से जानते हैं, एस वेव्स के एंड डिसॉर्सल। ज्यादातर आपको ये डिसॉर्सल और कॉम्प्रेशनल नहीं मिलेगा, आपको ट्रांसवर्स, एस और सेकेंडरी मिलेगा। Are analogous to water ripples or light waves wherein the in the particles move at right angles to the rays, cannot pass through liquid minerals. जो इंपॉर्टेंट चीज है वो याद रखना कि जो हमारा प्राइमरी वेव्स था वो सॉलिड मटेरियल में बहुत ही तेजी से जा रहा था, बहुत तेजी से पास कर रहा था। इनफैक्ट वो लिक्विड मटेरियल में भी पास कर रहा था, लेकिन उसकी जो स्पीड थी वो थोड़ी स्लो हो गई थी, ठीक है। अभी सेकेंडरी वेव्स कहाँ हमारे हैं, किसके समान है, ये हमारे वाटर एंड लाइट वेव्स के समान है, लाइट वेव्स की तरह है। एंड इनके जो पार्टिकल्स हैं ये जब मूव करते हैं तो ये पास किससे नहीं करते, लिक्विड मटेरियल से ये पास नहीं करते, सॉलिड से करते हैं बट लिक्विड से ये पास ही नहीं करते। हमारा प्राइमरी वेव तो कर रहा था ना, वो स्पीड भले ही स्लो थी लेकिन कर तो रहा था, लेकिन सेकेंडरी वेव नहीं करेगा। सरफेस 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 वेव्स ये क्या है, are also called long period waves और सिंपली एल वेव्स, ठीक है। जनरली अभी याद रखना सेकेंडरी और सरफेस में मत गड़बड़ा जाना कि सेकेंडरी को हम लिख देंगे लॉन्जिट्यूडनल या फिर ये एल वेव्स, और जो हमारा सरफेस वेव्स है उसको लिख देना एस वेव्स, यहाँ पे मत कंफ्यूज हो जाना, याद रखना अच्छे से। Generally affect only the surface of earth and die out at smaller depth, ठीक है। Cover longest distance of all the seismic waves. Speed is slower than P and S waves, but there are most violent and violent होता है यार एंड डिस्ट्रक्टिव, ठीक है। इसकी वजह से ना बहुत ज़्यादा मतलब चीज़ों का चीज़ों का नुकसान होता है, भले ये पी और एस से इसकी तेज़ी क्या होती है, इसकी स्पीड काफ़ी कम होती है, ठीक है। ये लॉन्गेस्ट डिस्टेंस कवर करता है एंड सिर्फ अर्थ के सरफेस को ही अफेक्ट करता है, इसका इंटीरियर से कोई लेना देना नहीं है, ये चीज़ याद रखना, ओके। एक स्मॉलर डेप्थ तक ही ये जाता है, मतलब एकदम आउटर सरफेस जो है ना, एकदम आउटर सरफेस उसकी बात हो रही है, एकदम आउटर वाला, ठीक है। ये नीचे डेप्थ में जाता ही नहीं है। इतना क्लियर हो गया सबका, प्राइमरी सेकेंडरी और सरफेस सबको याद हो गया। हम आगे बढ़े, देखो seismic waves, okay, primary waves travel through any kind of material, secondary waves only moves through solid. हमने क्या पढ़ा था, जो प्राइमरी वेव था वो सॉलिड में एकदम फास्ट स्पीड के साथ ट्रेवल कर रहा था, और ये किसी के साथ भी मतलब सॉलिड लिक्विड किसी में भी ये ट्रेवल कर लेगा, ओके। ये चीज क्लियर हो गई यहाँ पे। सेकेंडरी वेव्स जो है हमारे वो सिर्फ सॉलिड में, ये देखो व्हाइट वाले हमारे क्या हैं, व्हाइट वाले हैं हमारे एस वेव्स एंड जो ब्लू वाले हैं वो है हमारे पी वेव्स, ठीक है। अभी देखो हम इसको अच्छे से देखेंगे, जो व्हाइट वेव्स है उसको ध्यान से देखो, ये हमारे सॉलिड में जा रहे हैं, ये सॉलिड में ट्रेवल कर रहे हैं, कर रहे हैं हो गया ये इंटीरियर ऑफ अर्थ में आराम से गए, तो हमें पता चल गया कि ये जो पार्ट है ये सॉलिड है अर्थ का। अब जो हमारे सॉलिड वाले, सॉलिड वाले नहीं, जो हमारे एस वेव्स हैं, देखो इधर पास कर ही नहीं रहे हैं। हमें पता है कि जो हमारे सेस्मिक वेव्स में जो हमारे लॉन्जिट्यूडनल सॉरी सेकेंडरी वेव्स हैं वो लिक्विड में पास नहीं करते हैं, लिक्विड में पास नहीं करते हैं, ये चीज़ हमें पता है। और हमें पता चला कि ये अर्थ में लिक्विड में पास नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इट मीन्स अर्थ का ये वाला पार्ट क्या है, लिक्विड का है। और जो हमारा प्राइमरी वेव है वो लिक्विड में क्या होता है, थोड़ा स्लो होता है। तो ये वाला पार्ट हमारा लिक्विड का है, तो आप यहाँ से देख सकते हो कि ये सीधा आया हमारा पी वेव और ये ऐसे मुड़ गया, ठीक है। ये आया सीधा और ये इधर मुड़ गया, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा है, एक सेकंड रुको, मिटाने दो, मिटाने दो भैया, फिर दिखेगा अच्छे से। देखो यहाँ पे ये पॉइंट आपको दिख रहा होगा, ये पॉइंट दिख रहा होगा, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट। व्हाइट वाले जो दिख रहे हैं वो हमारे एस वेव्स हैं जो कि यहीं पे खत्म हो रहे हैं, आगे ये नहीं बढ़ रहे हैं, ओके। लेकिन जो हमारा पी वेव है वो यहाँ से हल्का बेंड होगा लेकिन ट्रेवल करेगा लिक्विड में, ठीक है। ये ट्रेवल लिक्विड में कर रहा है लेकिन हल्का बेंड होकर के। अब ये कहाँ आएगा, जो सॉलिड इनर कोर है वहां जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये जब आ रहा है तो यहाँ पे भी ये बेंड कर रहा है, ये देखो बेंड कर रहा है। फिर ये इधर निकलने के लिए लिक्विड से तो इधर इसको बेंड करना पड़ रहा है इतना, तब जाकर के ये वापस जब वापस आएगा ये तब अपने अपने जगह पे ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि लिक्विड स्टेट में किस तरह से ये बेंड कर जाता है, इसकी जो स्पीड है वो कैसे कम हो जाती है, ओके। आगे भी ये क्या कुछ हमारा ये हम पढ़ लेंगे, बस यहीं तक है हमारा आज के लिए। On the basis, on the basic, on the basis of velocity, seismic waves are divided into three sets of waves. PS waves of maximum velocity, PGSG waves of minimum velocity, PS waves of medium velocity. ठीक है, ये हमारे हैं वेलोसिटी के बेसिस पे, ठीक है, सेस्मिक वेव्स। याद रखना ये जो PS वेव्स हैं, जो हमारा P वेव है ना, P का ही उसका छोटा फॉर्म क्या है, PG है, और ये P स्टार है, और S वाला इधर है, ठीक है। Hence, it can be safely inferred that there are three distinct zones or layers of varying density inside the earth below the outer thin layer of sedimentary rock. इसका मतलब यहाँ पे क्लियरली साफ-साफ झलक रहा है कि यहाँ पे क्या हमें पता चल रहा है, वेलोसिटी के अकॉर्डिंग हमें पता चल रहा है कि अलग-अलग जोन्स हैं जिनकी वजह से जो चीजें ट्रैवल कर रही है, वेव्स ट्रैवल कर रहे हैं, उनमें डिफरेंसेस आ रहे हैं, ठीक है। वो डिफरेंसेस क्यों आ रहे हैं भैया, कुछ तो दिक्कत परेशानी है ना इंटीरियर ऑफ अर्थ में, तभी तो आ रहे हैं, नहीं तो अगर सब कुछ एकदम एक ही जैसा होता तो वो डिफरेंसेस आते ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि अर्थ की जो डेंसिटीज है लेयर्स की वो वैरी करती है, सेडिमेंट्री रॉक वाला जो ऊपर का लेयर है उसको छोड़ के, तो अपर लेयर, इंटरमीडिएट लेयर और लोअर लेयर, ठीक है।
Jeffreys discovered a different set of seismic waves termed as PGSG waves on the basis of the record of the earthquake of Kolpa Valley in Croatia in year 1909. 1909 में क्रोटिया में जो कोल्पा वैली है वहाँ पे जब अर्थक्वेक आया तो जो जेफरीज हैं उन्होंने एक नए वेव की खोज कर दी, ठीक है, नए सेस्मिक वेव की, जिसका नाम दिया गया पीजीएसजी। इसका जो रेट है पर सेकंड कितना था, 5.4 kilometre to 3.3 kilometre per second. Okay, it is proved on the basis that the upper layer is composed of granite rocks, granitic rocks. तो इसी जो ट्रैवल करने की जो क्षमता है इसकी, उसी के बेसिस पे ये मतलब क्लियर किया गया कि जो अपर लेयर है वो किससे बना हुआ है, ग्रेनाइटिक रॉक से बना हुआ है। इंटरमीडिएट लेयर की बात की गई तो कोनार्ड ने ये आइडेंटिफाई किया है किसके बेसिस पे, तो on the basis of Turin earthquake of 1923। 1923 में जो ट्वेरन में अर्थक्वेक आया था उसके बेसिस पे इन्होंने एक नाम दिया पी स्टार और एस स्टार वेव, ठीक है। ये क्या है, सिस्मिक वेव्स। अभी देखो यहाँ पे स्टार है इसलिए मैंने स्टार पढ़ दिया, अब एग्जैक्टली मैंने भी नहीं देखा है कि क्या, हाँ यही होगा, लिखने तो आता ही है सबको, ठीक है। Travel at the rate of 6 to 7 kilometre and 3-4 kilometre per second. अब इसकी स्पीड देख सकते हो कि ये 6 टू 7 किलोमीटर, 3 टू 4 किलोमीटर पर सेकेंड की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है। Okay, according to Daly and Jeffreys ये क्या है, ग्लासी बैसल्ट है, मतलब ये जो सरफेस है, ये जो लेयर है इंटरमीडिएट लेयर, वो बैसल्ट का है, ग्लासी बैसल्ट का, ठीक है। According to Wegener and Holmes ये एम्फी, एम्फीबोलाइट का है एंड बहुत सारे साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब जो इसके समर्थन में आए उनके अकॉर्डिंग ये बासल्ट का बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीजें यहाँ पे सामने आ रही हैं कि जब दो बार अर्थक्वेक हुआ अलग-अलग जगह पे, तो उसको रिकॉर्ड करने के बाद पता चला कि यहाँ की जो स्पीड थी वेव्स की वो किस तरह की थी, किस स्पीड से आई, एंड then पता चला कि जो वहाँ के लेयर्स हैं वो किस चीज़ के बने हुए हैं, ठीक है, जो मटेरियल्स हैं वो एग्जैक्टली हैं क्या, ठीक है। तो हमें फर्स्ट वाले में पता चला अपर लेयर में कि वो ग्रेनाइटिक रॉक्स हैं, एंड सेकंड में पता चला कि वो क्या है, बासाल्ट है, ठीक है, क्योंकि इसको बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसकी सहमति दी है। आगे है लोअर लेयर। लोअर लेयर में क्या है, वेलोसिटी इज 7.8 kilometre, 5.4 kilometre per second. Velocity lower layer में क्या है, एट, अ, 7.8 किलोमीटर से 4.5 किलोमीटर पर सेकेंड तक की। हाईएस्ट वेलोसिटी सेस्मिक वेव्स की इसी वाले में है, ठीक है, लोअर वाले में ही है। Inner most part of the earth indicate an inner और lower layer of heavier materials, most probably peridotite और ड्यूनाइट, ठीक है। तो यहाँ पे पता चल रहा है एक चीज कि जो लोअर लेयर है वो उसमें हाईएस्ट सेस्मिक वेव्स की वेलोसिटी भैया है, ठीक है, एकदम हाईएस्ट वेलोसिटी के साथ ये ट्रेवल कर रहा है। इसका मतलब कि जो लोअर लेयर है हमारा वो हेवियर मटेरियल से बना हुआ है, ठीक है। हेवियर मटेरियल होने की वजह से क्या है, सेस्मिक वेव्स एकदम तेजी से इसमें पास कर रहे हैं, ठीक है, हाईएस्ट वेलोसिटी के साथ। तो यार ये चीज यहाँ पे क्लियर हो गई।
अभी जो आगे हमें पढ़ना है, आगे का चैप्टर दिखाई देती हूँ, इसमें है ये वाला लिखा हुआ, जो layers of earth interior and their chemical structure, इसको हम सेकेंड वीडियो में कवर करेंगे पूरा का पूरा, अलग अलग जो हमारे S I A L layer है, S I M A layer है, एन आई एफ ई, ठीक है, ये जितने भी लेयर्स हैं इन सब के बारे में क्लियर करेंगे। एंड जो अभी जो रिसेंट व्यूज आए हैं इस टॉपिक को लेकर के कि जो अर्थ का इंटीरियर है वो किस तरह का है, कितनी density है, किस रेट के साथ जो हमारे वेव्स हैं सेस्मिक वेव्स वो ट्रेवल करते हैं, वो सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, हाँ, सिलेबस के अकॉर्डिंग और आपके क्लास के अकॉर्डिंग ये अच्छी खासी है, आप इसको देख सकते हो। एंड अगर अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करना ताकि मैं कंटिन्यू कर सकूँ वीडियो, ठीक है। हमें भी थोड़ा मोटिवेशन चाहिए होता है, बच्चे देखेंगे नहीं तो फिर बना बनाना ही क्यों है, है ना। तो देखना भी और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना, कमेंट भी कर देना, कहीं पे कोई भी परेशानी हो तो आप बेझिझक पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।